ये है लौकी के बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही मुलायम, मुंह में घुल जाने वाले कोफ्ते। चलिए इन्हें बनाना शुरू करते हैं। कोफ्ते बनाने के लिए 500 ग्राम लौकी ली है और इसे छील के कद्दूकस कर लेंगे। अब कद्दूकस की हुई लौकी को अच्छे से निचोड़ लेंगे, जिससे पानी निकल जाए इसका सारा। लौकी को अच्छे से निचोड़ लिया है। अब इसमें बेसन डालेंगे। इसमें चार चम्मच बेसन डालेंगे। कटी हरी मिर्चें डालेंगे। चौथाई चम्मच हल्दी डालेंगे। चौथाई चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे। चौथाई चम्मच गरम मसाला पाउडर डालेंगे। नमक डालेंगे टेस्ट के हिसाब से। कोफ्ते में बहुत ज़्यादा मसाले नहीं डालेंगे। इसे अच्छे से मिला लेंगे। इसमें बिल्कुल ही पानी नहीं डालेंगे। कोफ्ते का मिक्सचर तैयार हो गया है। अब इसके अपने पसंद के अनुसार छोटे या बड़े, जैसे भी आपको पसंद है, कोफ्ते बना लेंगे। इसी तरह से सारे कोफ्ते बना लिए हैं। कढ़ाई में तेल को अच्छे से गर्म कर लिया है। अब गैस की फ्लेम को मीडियम करके एक एक करके इसमें कोफ्ते डालेंगे। कोफ्ते को एकदम से टच नहीं करेंगे। इसका कलर चेंज होने के बाद ही इसे पलटेंगे। कोफ्ते को उलट पलट कर अच्छे से फ्राई कर लेंगे। कोफ्ते में अच्छा सा ब्राउन कलर आ गया है। अब इन्हें निकाल लेंगे। इसी तरह से कोफ्ते का दूसरा बैच भी तल के निकाल लेंगे। कोफ्ते की ग्रेवी बनाने के लिए कढ़ाई में तीन चम्मच तेल लेंगे और इसे गरम करेंगे। तेल के गरम होने पे इसमें आधी चम्मच जीरा डाल देंगे। जीरे के अच्छे से चटकने पर इसमें दो कटे हुए प्याज डाल देंगे। प्याज को भून लेंगे। प्याज में अच्छा सुनहरा कलर आ गया है। इसमें दो तीन कटी हुई हरी मिर्चें डालेंगे। हरी मिर्चें भी भून लेंगे। इसमें एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। अदरक लहसुन के पेस्ट को प्याज के साथ अच्छे से भून लेंगे। अदरक लहसुन के कच्चेपन की स्मेल दूर होने तक इसे भूनेंगे। अदरक लहसुन को भी अच्छे से भून लिया है। अब इसमें आधी चम्मच हल्दी डालेंगे। एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। इससे ग्रेवी का कलर बहुत ही सुंदर आता है। दो चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे। एक चम्मच किचन किंग मसाला डालेंगे। किचन किंग मसाले की जगह आप गरम मसाला भी डाल सकते हैं। अब इसे अच्छे से मिला लेंगे। मसाले अब अच्छे से भुन गए हैं। अब इसमें तीन टमाटर का पेस्ट डाल देंगे।
टमाटर पेस्ट को मसाले में अच्छे से मिला लेंगे। नमक डाल देंगे। मसाले को अब अच्छे से भून लेंगे। टमाटर भी मसाले में अच्छे से भुन गया है और मसाला दानेदार हो गया है। मसाले में वन फोर्थ कप फेंटी हुई दही डाल देंगे। दही को ग्रेवी में फेंट कर डालेंगे, नहीं तो ग्रेवी में लम्स आ जाते हैं। दही डालने से ग्रेवी का टेस्ट भी बहुत बढ़ जाता है। मीडियम फ्लेम में दही को अच्छे से मिला लेंगे मसाले के साथ। दही भी मसाले में अच्छे से मिक्स हो गई है। ग्रेवी में अब पानी डालेंगे। पानी थोड़ा ज़्यादा डालेंगे क्योंकि कोफ्ते भी पानी एब्जॉर्ब करते हैं। इसे उबाल आने तक पका लेंगे। ग्रेवी में अब उबाल आ गया है। कोफ्ते अब ग्रेवी में डाल देंगे। कोफ्ते को भी ग्रेवी में तीन चार मिनट तक ढककर पका लेंगे। अब ढक्कन हटा देंगे। कोफ्ते ने ग्रेवी को अच्छे से एब्जॉर्ब कर लिया है। इसमें भुनी हुई कसूरी मेथी डालेंगे, गरम मसाला डालेंगे और कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। इन्हें अच्छे से मिला लेंगे। lauki Ke kofte बन के तैयार हैं। अब गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। इसमें कटा हुआ हरा धनिया डाल के एक मिनट के लिए ढक देंगे, जिससे धनिया का फ्लेवर कोफ्ते में अच्छे से आ जाए। कोफ्ते प्लेटिंग के लिए तैयार हैं। रेसिपी पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।